नमस्कार बच्चों, आज मैं आपको रचना प्रसून का लेसन नाइन पढ़ाऊँगी, जिसका नाम है विशेषण। विशेषण को समझने के लिए सबसे पहले हम ये पैराग्राफ पढ़ेंगे। सोनिया ने अपनी माँ से कहा, माँ, मैंने आज एक उपवन देखा। उपवन के घुमावदार रास्तों में छोटी छोटी झाड़ियाँ और ऊँचे पेड़ थे। क्यारियों में लाल और पीले फूल खिले हुए थे। बूढ़ा माली सूखी पत्तियाँ चुनने के साथ ही गमले में कुछ खाद डाल रहा था। उपवन बहुत सुंदर लग रहा था। वहाँ रंग बिरंगी चिड़िया उड़ रही थी। तो ये इस पैराग्राफ में जो रंगीन शब्दों को देखना है, ये शब्द क्रमशः उपवन, रास्तों, झाड़ियाँ, पेड़, फूल, माली, पत्तियों, खाद, उपवन व चिड़िया संज्ञा शब्दों की विशेषता बता रहे हैं। इन शब्दों को ही विशेषण कहते हैं। जैसे उपवन कैसा था? एक। रास्ते कैसे थे? घुमावदार। झाड़ियाँ कैसी थी? छोटी छोटी। पेड़ कैसे थे? ऊँचे। तो इन सारे शब्दों की विशेषताएँ, ये जो एक घुमावदार, छोटी छोटी, ऊँचे, लाल, पीले, बूढ़ा, सूखी, सुंदर, रंग बिरंगी, ये शब्द बता रहे हैं। तो इस प्रकार विशेषण की क्या परिभाषा हुई कि जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता या गुण बताते हैं, वे विशेषण कहलाते हैं। जैसे छोटा, बड़ा, ऊँचा, नीचा, नमकीन, लाल, पीला, सुंदर, कोमल आदि। जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताई जाती है, उन्हें विशेष्य कहते हैं। जैसे सुंदर लड़की तो इसमें सुंदर शब्द है विशेषण और लड़की है विशेष्य, क्योंकि लड़की की विशेषता बताई जा रही है कि लड़की कैसी है, सुंदर। तो ये जो लड़की शब्द है, ये हमारा है विशेष्य। अच्छा लड़का अच्छा विशेषण और लड़का विशेष्य। विशेषण की परिभाषा और विशेष्य की परिभाषा समझने के बाद अब देखते हैं विशेषण के भेद। विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण के चार भेद होते हैं। नंबर एक, गुणवाचक विशेषण। नंबर दो, संख्यावाचक विशेषण। नंबर तीन, परिमाणवाचक विशेषण। और नंबर चार, सार्वनामिक विशेषण। अब इन चारों विशेषणों की परिभाषा पढ़ेंगे। पहला है गुणवाचक विशेषण। जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, स्वभाव, दशा, आकार तथा रंग आदि की जानकारी देते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे गुण, मूर्ख, चतुर, भोला, चंचल, बेईमान, झगड़ालू आदि। रूप रंग, गोरा, काला, सफ़ेद, सुंदर, नीला, मोटा, पतला आदि। अवस्था, स्वस्थ, युवा, कमज़ोर, बीमार, जवान, बूढ़ा आदि।
दूसरा है संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं? जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या बताते हैं, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। संख्यावाचक विशेषण को दो भागों में बांटा जा सकता है। संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं? जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या बताते हैं, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। संख्यावाचक विशेषण को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला, निश्चित संख्यावाचक। निश्चित संख्यावाचक किसे कहते हैं? जो विशेषण शब्द निश्चित संख्या का बोध कराते हैं, वे निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जो विशेषण शब्द निश्चित संख्या का बोध कराते हैं, वे निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे दो, चार, पाँच, पहला, सातवां आदि। दूसरा है अनिश्चित संख्या वाचक। अनिश्चित संख्यावाचक किसे कहते हैं? जो विशेषण शब्द निश्चित संख्या का बोध नहीं कराते, वे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं? जो शब्द, जो विशेषण शब्द निश्चित संख्या का बोध नहीं कराते हैं, वे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे कुछ बच्चे, बहुत से लोग, कई छात्र आदि। इसमें जो संख्या है वो निश्चित नहीं है, तो इसमें कौन सी हुई? अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। थर्ड है परिमाणवाचक विशेषण। परिमाणवाचक विशेषण किसे कहते हैं? जो शब्द संज्ञा शब्दों की माप तोल बताते हैं, उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं।
परिमाणवाचक विशेषण को भी दो भागों में बांटा जा सकता है। परिमाणवाचक विशेषण किसे कहते हैं? जो शब्द संज्ञा शब्दों की माप तोल बताते हैं, उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। परिमाणवाचक विशेषण को भी दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला, निश्चित परिमाणवाचक। निश्चित परिमाणवाचक किसे कहते हैं? जो विशेषण शब्द निश्चित माप तोल बताते हैं, उन्हें निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जो विशेषण शब्द निश्चित माप तोल बताते हैं, उन्हें निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे दो लीटर, चार लीटर, दस किलो, पाँच हज़ार किलोमीटर आदि। दूसरा है अनिश्चित परिमाण वाचक। अनिश्चित परिमाण वाचक विशेषण किसे कहते हैं? जो विशेषण शब्द किसी संज्ञा की निश्चित माप तोल नहीं बताते, उन्हें अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जो विशेषण शब्द किसी संज्ञा की निश्चित माप तोल नहीं बताते, उन्हें अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे ज़्यादा, थोड़ी आदि। अब अगला है नंबर फोर, सार्वनामिक विशेषण। सार्वनामिक विशेषण किसे कहते हैं? जो सर्वनाम शब्द संज्ञा से पहले आकर उसकी विशेषता प्रकट करते हैं, वे सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। जो सर्वनाम शब्द संज्ञा से पहले आकर उसकी विशेषता प्रकट करते हैं, वे सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। जैसे, मेरा कुत्ता बहुत प्यारा है तो इसमें जो मेरा शब्द है, वह सार्वनामिक विशेषण है। दूसरा है, उस घर में चोर है। ये जो उस शब्द है, इसमें भी सार्वनामिक विशेषण होगा।
तो विशेषण की परिभाषा और उसके भेद समझने के बाद अब हम देखेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये मौखिक प्रश्न है। इसमें पहला है, चार विशेषण शब्द बताइए। तो चार इसमें विशेषण शब्द बताने हैं। मूर्ख, गोरा, स्वस्थ, पहला। विशेष्य और विशेषण और विशेष्य में क्या अंतर है? विशेषण और विशेष्य में क्या अंतर है? संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं और जिन शब्दों की विशेषता बताई जाती है, उन्हें विशेष्य कहते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषणों में क्या अंतर है? तो इसमें निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण में अंतर बताना है। तो सबसे पहले बताएँगे निश्चित संख्यावाचक। निश्चित संख्यावाचक किसे कहते हैं? जो विशेषण शब्द निश्चित संख्या का बोध कराते हैं, वे निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। अनिश्चित संख्यावाचक, जो विशेषण शब्द निश्चित संख्या का बोध नहीं कराते, उन्हें अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। मौखिक प्रश्न उत्तर के बाद अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। इसमें पहला है, विशेषण किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। इसमें उदाहरण है, मूर्ख, गोरा, स्वस्थ। दूसरा है, विशेषण के कितने भेद होते हैं, प्रत्येक का नाम लिखिए। आंसर, विशेषण के चार भेद होते हैं। नंबर एक, गुणवाचक विशेषण। नंबर दो, संख्यावाचक विशेषण। नंबर तीन, परिमाणवाचक विशेषण। और नंबर चार, सार्वनामिक विशेषण।
अब अगला क्वेश्चन है, संख्यावाचक और गुणवाचक विशेषण में क्या अंतर है? उदाहरण सहित लिखिए। इसमें संख्यावाचक और गुणवाचक विशेषण में अंतर बताना है। तो सबसे पहले लेंगे संख्यावाचक विशेषण। जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या बताते हैं, वे संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे दो, चार। गुणवाचक विशेषण, जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, स्वभाव, दशा, आकार तथा रंग आदि की जानकारी देते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे मूर्ख, गोरा, स्वस्थ। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित अनुच्छेद में विशेषण शब्दों को रेखांकित कीजिए। ये पैराग्राफ है, इसमें जो विशेषण शब्द हैं उनके नीचे अंडरलाइन करनी है। सुनैना बहुत अच्छी लड़की है, वह बहुत दयालु, विनम्र और बुद्धिमती भी है। संचित सुनैना का बड़ा भाई है। संचित सुनैना के लिए नई साइकिल लाया है। तो इसमें अच्छी, दयालु, विनम्र, बुद्धिमती ये विशेषण शब्द हैं। बड़ा और नई विशेषण शब्द हैं। अब अगला क्वेश्चन है, विशेषण और विशेष्य को सुमेलित कीजिए। ये मैचिंग है, मैच करना है। एक लीटर दूध, ऊंचा वृक्ष, दस किलो आम, काले जूते, चालाक लोमड़ी, सुहाना मौसम। अगला क्वेश्चन है, दिए गए विशेषण शब्दों को उचित स्थान पर लिखिए। ये ऑप्शंस दिए हुए हैं और नीचे विशेषण, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और सार्वनामिक विशेषण, इनके नीचे इनमें से छांटकर लिखना है। तो महान, कठिन, चतुर, विशाल, ये चारों गुणवाचक विशेषण हैं।
सैकड़ों, चार हज़ार, पच्चीस, करोड़ों। संख्यावाचक विशेषण। एक किलो, दो सौ ग्राम, थोड़ा, पाँच मीटर। परिमाणवाचक विशेषण। उस, इन, यह, वह। सार्वनामिक विशेषण। अगला क्वेश्चन है, बहुविकल्पीय प्रश्न। सही उत्तर वाले विकल्प पर राइट लगाइए। पहला है, संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? ऑप्शंस हैं, विशेषण, विशेष्य, क्रिया, वचन। तो इसमें आएगा विशेषण। जिन शब्दों की विशेषता बताई जाए उन्हें कहते हैं विशेषण, विशेष्य, क्रिया या सार्वनामिक विशेषण। इसमें आंसर आएगा विशेष्य। थर्ड है, विशेषण के भेद होते हैं एक, दो, तीन या चार। तो इसमें आएगा चार। फोर्थ है, संज्ञा से पहले लगकर उसकी विशेषता बताने वाले सर्वनाम शब्द कहलाते हैं। कौन से कहलाते हैं? गुणवाचक, परिमाणवाचक, सार्वनामिक या निश्चयवाचक विशेषण। तो इसमें आंसर आएगा सार्वनामिक विशेषण। फिफ्थ है, माप तोल बताने वाले विशेषण कहलाते हैं। गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण या अनिश्चयवाचक विशेषण। तो इसमें आंसर आएगा परिमाणवाचक विशेषण। अगला क्वेश्चन है, उचित विशेषण शब्द लिखकर वाक्य पूरे कीजिए। ये फिलअप्स हैं, इसमें सही उचित विशेषण शब्द लिखना है। पहला है, आज का दिन बहुत है, तो इसमें लिखेंगे सुहावना। दिल्ली में लाल किला स्थित है। चरवाहे अपनी गायों को हरी घास चराने मैदान में ले गए। गायक ने मधुर गीत गाकर सबका मन जीत लिया। हमारी धरती गोल है।
आकाश बाजार से मीठे फल खरीदने गया है। और लास्ट है, हरिश्चंद्र सत्यवादी राजा थे। अगला क्वेश्चन है, दी गई वर्ग पहेली में से विशेषण शब्दों को ढूंढकर लिखिए और उनके भेदों के नाम भी बताइए। ये वर्ग पहेली दी हुई है, इसमें से हमें विशेषण शब्दों को ढूंढना है और उनके भेदों के नाम भी लिखने हैं। तो सबसे पहले है मोटा। क्या हुआ? गुणवाचक विशेषण। दूसरा है दो मीटर, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। उस सारनामिक विशेषण। लाल गुणवाचक विशेषण। थोड़ा अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। चार निश्चित संख्यावाचक विशेषण। बहुत अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। तो बच्चों, हमने इसमें विशेषण की परिभाषा, उसके भेद भलीभांति समझे और इस पाठ के प्रश्न उत्तर भी किए। अब आपको ये जो प्रश्न उत्तर हैं, ये प्रश्न उत्तर आपको कॉपी में करने हैं और ये पूरी एक्सरसाइज आपको बुक में ही करनी है। आशा करती हूँ ये पूरा पाठ आपको भली भांति समझ आ गया होगा। धन्यवाद।